Hello Traders, Welcome back to my YouTube Channel, Affinityable, Money Simplify Life and We Simplify Trading. इस वीडियो में हम कल की expiry जो है, हम Nifty को अनिलाइस करेंगे और कल हम यह जानेगे कि expiry में basically क्या हो सकता है और आपको कल किन levels पे काम करना है, चाहे वो resistance level हो चाहे वो support level है और हम आज की Nifty की moment को भी cover करेंगे कि आज basically Nifty ने किस तरह का price action किया है और Nifty की closing कहा हुई है, open क्या हुआ है और आप Nifty में कैसे trade कर सकते हैं अगर आप option trading करते हैं और एक और चीज़ गैस अगर आपको option trading के regarding कोई भी doubt है या option buying में आपको दिक्कत आती है तो आप comment section में भी लिख सकते हैं या मेरे WhatsApp नंबर पे आप मेरे को reach out कर सकते हैं जो कि मैंने description box में डाल रखा है तो Nifty की analysis करने से पहले जो कल की analysis हम करने वाले हैं इस वीडियो में तो उसकी analysis करने से पहले मैं आपको अपने telegram group पे लेके चलता हूँ और वहां हम ये देखेंगे कि आज मैंने Nifty का कौन सा call दिया था और उस call ने कितने का target achieve किया है या एसल हिट हुआ है इन दोनों चीजों को आज हम discuss करेंगे तो सबसे पहले हम चलते हैं telegram group पे Hello traders जैसा कि आप देख पा रहे हैं यह मेरा affinity bull Nifty King के नाम से group है जो के telegram पे अविलेबल है आप सर्च करके भी join कर सकते हैं otherwise इसका link मैंने description box में डाल रखा है आप वहां से भी आप इसको join कर सकते हैं ठीक है तो आज मैंने अपने premium group पे आप ये देखे मैं 5 minutes के अंदर call देता हूँ 16,100 की put मैंने दी थी buying उसकी थी 76 की जिसका target था 96,113 और 133 का जिसका target था और इसका initial में मैंने उसका initial में SL बन रहा था 70 का जिसको last में मैंने modify कर दिया था उसका SL मैंने कर दिया था 62 का अब आप ये देखे 62 का SL था और 76 की buying थी ठीक है इसके बाद इसके बाद उसने high लगाया है आज जो day का high लगाया है इस put का वो 176 का लगाया है ये तो पहली call हुई ठीक है उसके बाद second call मैंने 11 बचकर 28 में पे दी थी 11 बचकर 28 में पे आप जाके timing सब कुछ note कर सकते हैं same put 16100 की put buy बोला था above 81 जिसका SL दिया था केवल 75 रुपे आप देख सकते हैं मार्केट में इतना छोटे SL पे कौन काम कराता है आप भी चेक कर सकते हैं मैं बहुत छोटे SL पे काम कराता हूं तो 6 पॉइंट का केवल SL था और 81 से वो सौदा घूम के 176 का high लगाया है तो ये मेरी calls की quality है आप अगर option में नए हैं अगर आपको option trading सीखनी है especially buying सीखनी है या selling सीखनी है तो आप उसके लिए भी मेरे को reach out कर सकते हैं और मैंने अभी अभी अपने affinity bull premium जो मेरा whatsapp group है उसका link डाल रखा है आप यहां से भी उधर join हो सकते हैं और आप nifty में काम करके एक अच्छा पैसा कमा सकते हैं और अगर आपको nifty में कैसे trade करना है आप as a independent trader बना जाते हैं तो मेरे courses हैं आप उसको भी join कर सकते हैं तो यह तो रही बाद telegram group की और अगर अभी तक आपने मेरे youtube channel को subscribe नहीं किया है तो please subscribe the channel and press the bell icon ताकि next video जब भी आए उसकी notification आपको time भी मिले तो आईए अब बिना देरी के हम nifty को analyze करते हैं और कल जो expiry है कल के दिन basically market में क्या moment हो सकती है और आपको किन levels पे काम करना है तो traders यह nifty daily का chart open है आपके सामने आप देख रहे होंगे और कल कल जो मैंने analysis करी थी और कल मैंने आपको कुछ levels बताये थे मैंने आपको बताया था 16,500 का जो level है वो बहुत critical level है यह ऐसा resistance या support काम कर सकता है depend यह करेगा कि market open कहां हो रही है ठीक है market आज आज आपका open कहां हुआ था market आज open हुआ था 16,130 के आजपास और market ने इसका जो high लगाया था वो लगाया था 140 यानि आपके 16,500 के level के 10 point नीचे तो आपको मैंने बताया था जो इस 16,500 का level है एक बहुत important level है और कहीं ना कहीं price इसके नीचे था तो यहां से यह कहता resistance है और देखिए इस resistance के बाद मैंने आपको एक support बताया था वो support था 16,000 का जो की आज की market ने तोड़ दिया है आज की market ने तोड़ दिया है 16,000 का level तो अब कल की market के लिए क्या important level है एक तो यह 16,000 का जो level है यह perfect resistance की तरह काम करेगा अगर कल market अगर कल market 16,000 के आपको नीचे मिलती है तो यह जो level है यह perfect resistance की तरह काम करेगा perfect resistance और आपको initially support कहां मिल सकता है वो मैं आपको बता देता हूँ अगर market नीचे जाने को तयार होती है तो आपको जो पहला support मिलने की उमीद है इसको हम green में कर देते हैं यानि 15,900 के आसपास 15,900 का जो level है वो perfect support की तरह काम करेगा और यह level भी तोड़ना इतना असान नहीं है तो यह एधा support होगा और आपका 16,000 का level भी important है जो एक perfect resistance है अगर in case कल market ने 15,900 का level तूटता है तो आपको market कहीं ना कहीं इस level पे इस level पे जो 15,800 का next support होगा कहीं ना कहीं market आपको इस level पे भी कल की दिन expiry के दिख जाएगा अगर कल market trending रहा तो कहीं ना कहीं जो closing है आपकी वो 15,900 के नीचे आपको देखने को मिल सकती है बट condition यही है कि कल अगर market gap down open होता है ठीक है यानि आपके 16,000 के नीचे खुलता है market तो आप यह expect करिए कि पहले तो वो एक बड़ टेस्ट करेगा इस level को 15,900 के level को अगर यह भी तूट जाता है 15,900 का level तो market कहीं ना कहीं 15,900 के नीचे आके 15,800 को जाने को त्यार हो जाएगी ठीक है तो यह तो कल के आपके levels मैंने बताए अब एक छोटे time frame यानि 5 minute के time frame पे चलते हैं और आज market के price action को समझेंगे कि आज market ने किस तरह का एक छोटे time frame पे price action कैसे बनता है और हम price action को देखके कैसे trade कर सकते हैं और देखिए अभी यह जो blue वाली यह में चल रही है आपकी 50 day moving average है प्राइस निफ्टी इसके नीचे है तो कहीं न तो bearishness में तो हाई है और global sentiment भी negative है अब हम इसको देखते हैं एक छोटे time frame पे चलके 5 minutes का time frame हम use करेंगे इसके लिए 38 जुलाई है यहां से लेकर market यहां पे ठीकिना आप पहली candle को watch करिए candles बहुत important है यह केवल price moment price की information नहीं देता है कि open क्या था high क्या था इसके अंदर sentiment छुपा होता है आप यह देखिए जो जिस तरह का candle बना था पहला जो candle है यानि gap up हो के अगर आप psychology को समझे सारा खेल यहां पे psychology का है आप यह देखिए कल market ने closing कहां दी थी 1636 के असपास यह आपकी closing थी अगर मार्केट ने gap up open किया है अगर मार्केट gap up open करके और आपको पांच मिन्ट में weakness शो कर रही है it means market में जान नहीं है market उपर जाने ही नहीं वाला है आप इसको back test भी कर सकते हो कितनी बार ही back test कर सकते हो तो कहीं ना कहीं यह जो candle था यह वीग candle था और आप देखिए starting में लेके तो गये उपर वर्थ हुआ क्या है जो मार्केट के पांच मिन्ट का जो हाई था या पंद्रमिन्ट का भी आप हाई कह सकते हैं यह हाई था ठीक है मैं मार्क कर देता हूं ठीक है इसको मैं मार्क कर देता हूं इससे यह जो हाई था 15 मिंट का यह पांच मिंट का आप हाई बोले मार्केट उस पर आता है और एक बहुत ज्यादा सेलिंग आपको देखने को मिलते हैं और मार्केट फिर एक डाउनवर्ड मुमेंटम की तरफ बढ़ चुका था आप एक बात गौर करेंगे अप इस कैंड यह वाला उड़ यह जो कैंड़स्टिक पैंट इन यह कहीं न कहीं आपकर धिस्टिन के पास एज़ा मौर्निंग स्टार बना अगर आप पके लिन पैटन को समझते अगर आपको सीन पैंड मेरे यूटिब बीरिश रिवर्सल मौर्केट यहां पर एक एक यह एक एडवास ट्रेडर होता है कि है जो काफी समय से ट्रेडिंग में है उसको यहीं सी हिंट हो गया था कि मार्केट इस पॉइंट वे वीक हो गया है ठीक है ना उसके बाद आप देखें मार्केट ने 16,140 के हाई से मार्केट की जो लगाया है वो लगाया है 15,951 का 15,951 का और उसने क्लोधिंग दी है 15,975 तो इस सारा खेल होता है प्राइस एक्षन आपको प्राइस एक्षन समझना बहुत ज़रूरी है अगर आपको प्राइस एक्षन जो मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ यह आपको समझ आती हूँ अगर आपको फिर मैं ट्रेजर से यह कह रहा हूँ अगर आप ऑप्षन करते हैं और स्पेशली ऑप्षन बाइंग करते हैं और आपको किसी भी चीज़ को लेके डाउट है तो रीच में आउट आप मुझे वहां भी फॉल्व कर सकते हैं अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज लाइक दिस वीडियो और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें तो थैंक्यू गाइज फॉर वाचिंग दिस वीडियो को देखेंगे कैसे मुवमेंट करती है और कल की वीडियो में हम कल की एक्सपाइरी को एनलाइज करेंगे कि कल एक्सपाइरी में बिसिकली हुआ क्या है All the best guys for the expiry